Good evening students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में विशिष्टाद्वैतवाद के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको वेदांत दर्शन के बारे में बताया था। वीडियोज को आप ध्यान से देखें, आपको एग्जाम में बहुत हेल्प मिलेगी। तो और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें तथा चैनल को लाइक और शेयर करें, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं, विशिष्टाद्वैतवाद का प्रवर्तक कौन था? रामानुज ने जिस मत की स्थापना की वह विशिष्टाद्वैतवाद था। रामानुज के दार्शनिक सिद्धांतों का विवरण इस प्रकार से है, देखिएगा। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं, विशिष्टाद्वैतवाद का प्रवर्तक कौन था या विशिष्टाद्वैतवाद की स्थापना किसने की, वह है आपके रामानुज और रामानुज के दार्शनिक सिद्धांत। तो सबसे पहला सिद्धांत है ज्ञान। रामानुज ज्ञान को द्रव्य मानते हैं। उनके अनुसार इसकी प्राप्ति के तीन साधन हैं, प्रत्यक्ष, अनुमान तथा शब्द। अन्य कारणों को उन्होंने इन्हीं तीनों के अंतर्गत समाविष्ट कर लिया है। जैसा कि न्याय दर्शन के संबंध में विचार करते समय बताया जा चुका है, इंद्रियों के साथ विषयों के संपर्क से जो अपरोक्ष ज्ञान प्राप्त होता है वही प्रत्यक्ष है। रामानुज भी निर्विकल्प तथा सविकल्प प्रत्यक्ष को मानते हैं, किंतु न्याय के विपरीत वे इन दोनों में समष्टिगत संबंध मानते हैं। उनके अनुसार सभी ज्ञान सविशेष तथा सविषयक होते हैं। द्रव्य गुण, जाति, व्यक्ति, सामान्य विशेष कभी अलग-अलग नहीं हो सकते। रामानुज का अनुमान संबंधी विचार प्राय न्याय जैसा ही है। जहां तक शब्द प्रमाण का प्रश्न है, रामानुज वेद के साथ-साथ स्मृतियों तथा पुराणों को भी प्रमाण बताते हैं। उनके अनुसार वेद के दोनों भाग कर्मकांड तथा ज्ञान कांड एक दूसरे के पूरक हैं। वे शंकर के इस मत से असहमति प्रकट करते हैं कि कर्म ज्ञान की अपेक्षा निम्न है। उनके अनुसार कर्म तथा ज्ञान दोनों ही समान रूप से महत्वपूर्ण हैं तथा यह कर्म ज्ञान की अपेक्षा निम्न है। उनके मतानुसार कर्म तथा ज्ञान दोनों ही समान रूप से महत्वपूर्ण है तथा यह कर्म ही है जो ईश्वर की उपासना की विधि बताता है। ज्ञान ईश्वर के स्वरूप को व्यक्त करता है। रामानुज मीमांसकों के समान वेद को नित्य तथा अपौरुषेय मानते हैं, किंतु वे ये नहीं मानते कि कर्मों से केवल ईश्वर की कृपा ही प्राप्त होती है। विशिष्टाद्वैतवाद के ज्ञान विषयक विचारों में सबसे महत्वपूर्ण यह है कि सभी विज्ञान यथार्थ है। तदनुसार रामानुज का मत है कि सभी प्रकार के ज्ञान द्वारा प्रकाशित होती है।
इस कारण हम ज्ञान को असत्य या भ्रम नहीं मान सकते हैं। ज्ञान कभी बाधित नहीं होता। दो विभिन्न समयों में उत्पन्न होने वाले ज्ञान वस्तुतः बाधित नहीं होते हैं, तो यहाँ भी कोई भ्रम नहीं है क्योंकि उसका अधिष्ठान सत्य होता है। जब रस्सी सर्प प्रतीत होती है तो यहाँ भी कोई भ्रम नहीं है क्योंकि रस्सी सर्प तथा सर्प दोनों की ही सत्ता अनुभव सिद्ध है। रस्सी सर्प इस कारण प्रतीत होता है कि उसमें सर्प के लक्षण मौजूद रहते हैं। स्वप्न में हमें जो अनुभूति होती है वह भी थोड़े समय के लिए सच होती है, उसकी रचना ईश्वर अल्पकाल के लिए ही करता है। अतः हम ये कभी नहीं कह सकते कि स्वप्न ज्ञान भ्रम मात्र है। रामानुज का मत है कि प्रत्येक ज्ञान जिस क्षण में उत्पन्न होता है उस क्षण वह बना रहता है, उसका एक निश्चित आधार होता है और इस कारण हम उसे काल्पनिक नहीं कह सकते हैं। इस प्रकार वे शंकर के इस मत से सहमत नहीं हैं कि लौकिक ज्ञान भ्रम या मायाजन्य हुआ करता है, जिसके अधिष्ठान से भिन्न कोई सत्ता नहीं होती है। ज्ञान संबंधी रामानुज का मत सत्ख्याति या यथार्थ ख्याति कहा जाता है। अगला सिद्धांत आता है रामानुज का ब्रह्म विचार। रामानुज सगुण ईश्वर की सत्ता में विश्वास करते हैं। वे ब्रह्म को ईश्वर कहते हैं जो एकमात्र पारमार्थिक सत्ता है, किंतु शंकर के विपरीत वे ये स्वीकार करते हैं कि ईश्वर चित अर्थात चैतन्य जीव तथा अचित अर्थात जड़ प्रकृति से युक्त है। ईश्वर के साथ ही साथ ये दोनों भी सत्य एवं नित्य हैं। इस प्रकार वे तीन प्रकार की सत्ताओं को सत्य मानते हैं, प्रकृति, आत्मा और ईश्वर। इस प्रकार ब्रह्म एक समष्टि का नाम है। यह एक जैविक इकाई है जिसके तीन परस्पर भिन्न अंश हैं। रामानुज तीन प्रकार के भेद स्वीकार करते हैं, विजातीय भेद, सजातीय और स्वगत। इन सभी में ब्रह्म अंतिम अर्थात स्वगत भेद से युक्त है। अपितु ब्रह्म के अद्वैत होने का अर्थ यह है कि उसके समान तथा उसकी बराबरी करने वाली कोई दूसरी सत्ता नहीं है। ब्रह्म में जो जड़ तथा चेतन सत्ताएँ हैं वे पूर्णतया उसी पर आश्रित हैं तथा वही उनको संचालित एवं नियंत्रित करता है। ब्रह्म में जो जड़ तथा चेतन सत्ताएँ हैं वे पूर्णतया उसी पर आश्रित हैं तथा वही उनको संचालित एवं नियंत्रित करता है। ब्रह्म से पृथक उनकी कोई भी सत्ता नहीं है। सृष्टि के पूर्व जीव तथा प्रकृति ईश्वर में सूक्ष्म रूप से निवास करते हैं तथा उसी के संकल्प से परस्पर मिलकर सृष्टि की रचना करते हैं। इस प्रकार ईश्वर ही सृष्टि का करता है। प्रलयावस्था में जब ईश्वर चित्त तथा अचित से युक्त रहता है तो वह कारण ब्रह्म कहा जाता है।
संसार रूप में जब वह परिणत हो जाता है तो वह कार्य ब्रह्म कहलाता है। ये दोनों ब्रह्म के सूक्ष्म तथा स्थूल रूप है। सूक्ष्मावस्था में जीव तथा प्रकृति नाम रूप से रहित होते हैं। इनकी सत्ता शुद्ध एवं अविकृत होती है। किंतु स्थूलावस्था में ये दोनों नाम रूप ग्रहण कर लेते हैं। यही सृष्टि है, इसमें अव्यक्त प्रकृति व्यक्त हो जाती है तथा जीवात्माओं को उनके कर्मों के अनुसार फल प्रदान करने के लिए उससे संयोगी, संयोग करती है। फलस्वरूप ब्रह्म का चित्त अंश जो जीव है वह शरीर धारण कर लेता है तथा कर्मों का कर्ता और भोक्ता बन जाता है। ईश्वर नियंता के रूप में उनमें प्रवेश कर जाता है। इस प्रकार सृष्टि में तीनों तत्वों ब्रह्म, जीव तथा प्रकृति का संयोग रहता है। ब्रह्म अंतर्यामी है तथा सृष्टि का कारण भी है। रामानुज के अनुसार जीव तथा ब्रह्म का संबंध शरीर तथा आत्मा का है। जिस प्रकार आत्मा अंदर से शरीर का नियंत्रण करता है, उसी प्रकार ब्रह्म जीव का नियंत्रण करता है। जिस प्रकार शरीर के विकार एवं गुण दोष आत्मा को प्रभावित नहीं करते, उसी प्रकार जीवों के गुण दोष अथवा विकारों का प्रभाव ब्रह्म पर नहीं पड़ता है। ब्रह्म अपरिणामी अर्थात विकार रहित है। रामानुज ब्रह्म या ईश्वर को निर्गुण नहीं मानते। उनके अनुसार यह एक सगुण तत्व है, जहाँ उपनिषदों में उसे निर्गुण बताया गया है। वहाँ केवल यह अर्थ है कि उसमें जीवों के तुच्छ गुण नहीं होते हैं। वह अनंत गुणों से युक्त है। वही सृष्टि की रचना करता है, उसे बनाए रखता है तथा अंत में उसे अपने में लीन कर लेता है। उपनिषदों में निष्प्रपंच ब्रह्म का जो वर्णन हुआ है, उसके विषय में रामानुज की मान्यता है कि वह कार्य ब्रह्म का वर्णन न होकर कारण ब्रह्म का वर्णन है, जहाँ वह अव्यक्त रहता है। इस प्रकार रामानुज ये बताना चाहते हैं कि ब्रह्म वस्तुतः एक अविकृत तथा अथवा निर्विकार सत्ता है, जो अपने अंशों में विकार होने के बावजूद भी स्वयं विकृत नहीं होता है। सृष्टि उसके लिए कौतुक मात्र है, जिससे वह स्वयं लिप्त नहीं होता है। इससे ब्रह्म के स्वाभाविक स्वरूप में कोई विकार उत्पन्न नहीं होता है। सृष्टि की विविधता को सत्य मानते हुए भी रामानुज ब्रह्म के अद्वैतवाद पर बल देते हैं। उनका मत है कि ब्रह्म के अंगभूत जो चित्त तथा अचित तत्व हैं, परिणाम या विकार केवल उन्हीं में उत्पन्न होता है। ईश्वर इस परिवर्तन से प्रभावित नहीं होता, क्योंकि उसके गुण जीव तथा प्रकृति से भिन्न होते हैं। ब्रह्म ज्ञान, आनंद आदि श्रेष्ठ गुणों से युक्त है, इसी कारण उसे भगवान कहा जाता है। रामानुज विष्णु पुराण में वर्णित ईश्वर के छह गुणों ऐश्वर्य, धर्म, यश, श्री, ज्ञान तथा वैराग्य को उसका स्वाभाविक गुण निरूपित करते हैं। ईश्वर सर्वशक्तिमान है तथा जीवों के पाप पुण्य से सर्वथा अप्रभावित रहता है। उपनिषदों में ब्रह्म के गुण अपहत पापम पापम त्व अर्थात पापों से रहित तथा सत्य संकल्प त्व अर्थात सत्य संकल्पों से युक्त बताए गए हैं। रामानुज इन्हें ईश्वर के पक्ष में विवेचित करते हैं। वह अपार करुणा, आघात वात्सल्य तथा अति सुंदरता से युक्त है। जब मनुष्य भगवान में अपना चित्त लगाता है तो अन्य सांसारिक वस्तुओं के प्रति आकर्षित नहीं होता तथा पूर्णतया उसी में लीन हो जाता है। मोक्ष के लिए उसकी कृपा का होना आवश्यक है। इस प्रकार रामानुज का ब्रह्म सगुण ईश्वर है, जो उपासना का विषय तथा धार्मिक साधना का आधार है। रामानुज ईश्वर को नारायण या विष्णु कहते हैं। वे अपने दिव्य लोक में निवास करते हैं, जहाँ मुक्त पुरुष उनकी सेवा करते हैं। लक्ष्मी उनकी प्रियतमा है। भक्त लोग विष्णु की कृपा प्राप्त करने के लिए लक्ष्मी की ही पहले स्तुति करते हैं। वे करुणा तथा कृपा की साक्षात मूर्ति हैं। अगला रामानुज का जो सिद्धांत है वो है आत्मा। रामानुज ईश्वर के अलावा जीवात्मा की सत्ता को भी स्वीकार करते हैं। यह चित्त अर्थात चेतन तत्व है। शंकर की भांति रामानुज भी आत्मा को नित्य, चैतन्य एवं ज्ञान स्वरूप मानते हैं, किंतु उनके सम्मान में वे यह नहीं मानते कि आत्मा परब्रह्म से अभिन्न है। उनके अनुसार सीमित जीव तथा अनंत ईश्वर दोनों कभी भी एक नहीं हो सकते हैं। उपनिषद जो ब्रह्म तथा जीव की एकता पर बल देते हैं, उसके विषय में रामानुज का मत है कि ब्रह्म सभी जीवों में व्याप्त है तथा वही उनको नियंत्रित करता है। जीव अपने अस्तित्व के लिए ईश्वर पर उसी प्रकार निर्भर करता है जिस प्रकार की गुण द्रव्य पर, अंश अंशी पर तथा शरीर आत्मा पर। इसका ज्ञान मैं के रूप में सदा होता है। सभी चेतन अवस्थाओं में जो उसके आश्रय रूप से वर्तमान रहता है उसे ही हम मैं कहते हैं। मैं जाता हूँ, मैं सोता हूँ, मैं खाता हूँ आदि वाक्यों से यह सिद्ध है कि मैं शब्द का प्रयोग ही आत्मा के लिए किया गया है। अतः रामानुज का मत है कि जीवात्मा एक विशिष्ट व्यक्तित्व संपन्न तत्व है तथा मैं शब्द ही उस तत्व का सूचक है, उसके व्यक्तित्व का कभी नाश नहीं होता है। सृष्टि की स्थिति में वह अपनी इच्छा का प्रयोग स्वतंत्र रूप से करता है। अपने लक्ष्य के चुनाव के लिए वह ईश्वर पर निर्भर नहीं रहता। केवल वह अपने कार्यों की सफलता तथा असफलता के संबंध में ही उसकी कृपा पर आश्रित रहता है। प्रलयावस्था में भी आत्मा का अस्तित्व बना रहता है तथा उसका ब्रह्म में विलोप नहीं हो सकता, क्योंकि ये दोनों भिन्न भिन्न सत्ताएँ हैं। मुक्तावस्था में आत्मा मात्र ब्रह्म का सानिध्य प्राप्त करता है तथा उसी के समान आनंदमय हो जाता है, लेकिन वह ब्रह्म नहीं हो पाता।
ब्रह्म में सर्जन शक्ति होती है जिससे वह सृष्टि करता है, वह आत्मा को कभी भी प्राप्त नहीं हो सकती। इसी पर, इस प्रकार हम देखते हैं कि रामानुज शंकर के इस मत को स्वीकार नहीं करते कि आत्मा तथा ब्रह्म दोनों एक ही हैं। सांख्य मत के ही समान रामानुज भी अनेकात्मवादी हैं तथा अनेक आत्माओं की सत्ता में विश्वास करते हैं। मुक्तावस्था में भी आत्माओं में भेद बना रहता है। यद्यपि सभी मुक्त आत्माएँ समान होती हैं, तथापि उनमें संख्यागत भेद विद्यमान रहता है। आत्मा तथा ब्रह्म में कुछ विशिष्ट अंतर है। आत्मा अणु है तथा ब्रह्म विभु अर्थात सर्वव्यापी है। आत्मा के विपरीत ब्रह्म पूर्ण तथा अनंत है। आत्मा ब्रह्म का अंश तथा उसी पर निर्भर है। जिस प्रकार अंश कभी पूर्ण नहीं हो सकता, गुण कभी द्रव्य नहीं हो सकता, ठीक उसी प्रकार से आत्मा कभी भी ब्रह्म नहीं हो सकती। इस प्रकार यह स्पष्ट है कि दो भिन्न पदार्थों में एकता स्थापित नहीं की जा सकती। उपनिषदों में ब्रह्म तथा आत्मा संबंधी अभेद सूचक वाक्य तत्वमसि मिलता है। रामानुज इसकी व्याख्या दूसरे ढंग से करते हैं। उनका कहना है कि इस वाक्य का अर्थ यह कदापि नहीं है कि व्यक्ति के अंतर में स्थित आत्मा ही ब्रह्म है, बल्कि इसका अर्थ यह है कि तत् अर्थात वह सर्वज्ञ परमात्मा और त्वम अर्थात वह परमात्मा जो अचेतन शरीर से युक्त जीव के रूप में स्थित है, दोनों एक हैं। यहाँ एक ही ब्रह्म के दो विभिन्न रूपों में एकता स्थापित की गई है, न कि ब्रह्म तथा आत्मा में। रामानुज का कहना है कि ये दोनों ही सत्य हैं। ईश्वर के अचित अंश से शरीर की उत्पत्ति होती है तथा आत्मा की उत्पत्ति नहीं होती। यह एक नित्य सत्ता है जो ईश्वर का चिदंश है। शरीर तथा आत्मा दोनों ही ब्रह्म के अंश है, अतः वे सीमित तत्व हैं। उपनिषद जो आत्मा को सर्वव्यापी कहते हैं, उसके विषय में रामानुज का मत है कि यह वस्तुतः इसलिए है कि वह अत्यंत सूक्ष्म होने के कारण प्रत्येक भौतिक तत्व में शीघ्रता से प्रविष्ट कर जाता है, किंतु ज्ञान को वे आत्मा का गुण नहीं मानते। उनके अनुसार यह आत्मा का धर्म है। रामानुज ने जीवात्मा के तीन प्रकार बताए हैं, बुद्धात्मा, मुक्तात्मा और नित्यात्मा। बुद्ध आत्मा से तात्पर्य शरीरबद्ध जीव से है जो भौतिक जगत में निवास करता है। ईश्वर की कृपा से जो उसका सानिध्य प्राप्त कर लेता है वह मुक्तात्मा है। नित्यात्मा से तात्पर्य उनसे है जो ईश्वर के साथ वैकुंठ धाम में बराबर बने रहते हैं तथा उनकी सेवा में लीन रहते हैं। ऐसी आत्माएँ पुनर्जन्म नहीं ग्रहण करती हैं।
अगला सिद्धांत आता है प्रकृति। रामानुज के दर्शन में तीसरा तत्व प्रकृति है, जो जड़ अथवा अचेतन है। इसका स्वरूप चेतन आत्मा के विपरीत है। यह ज्ञान रहित तथा विकारी द्रव्य है। चेतन के संयोग तथा ईश्वर के संकल्प से उसमें विकार उत्पन्न होता है और वह अपने को जगत के रूप में विकसित कर देती है। रामानुज अचेतन प्रकृति को भी जीवात्मा के समान सनातन एवं अनंत मानते हैं। श्वेताश्वतर उपनिषद में इसी प्रकार को निखिल सृष्टि का बीज माना गया है। सांख्य के समान रामानुज भी उसे अजा अर्थात अजन्मा एवं शाश्वत मानते हैं, किंतु उनके अनुसार ये ईश्वर के द्वारा ही संचालित उसी का अंश है। प्रलय की अवस्था में यह चित्त आत्मा के साथ सूक्ष्मावस्था में ईश्वर में विद्यमान रहती है। प्रकृति रूपी बीज से ही ईश्वर जीवात्माओं के पूर्व संचित कर्मों अर्थात आदर्श जो कर्म है उनके अनुसार संसार की रचना करता है। प्रकृति रूपी बीज से ईश्वर जीवात्माओं के पूर्व संचित कर्मों के अनुसार संसार की रचना करता है। प्रकृति के तीन गुण हैं, सत्व, रज तथा तम। इसी कारण सभी सांसारिक वस्तुओं में इन तीनों गुणों का मिश्रण देखने को मिलता है। इस प्रकार सांख्य के समान रामानुज भी प्रकृति को ही सृष्टि का मूल कारण स्वीकार करते हैं, किंतु सांख्य की तरह वे प्रकृति तथा पुरुष को पृथक पृथक तत्व स्वीकार नहीं करते। उनके अनुसार ईश्वर से भिन्न प्रकृति की कोई सत्ता नहीं होती, अपितु यह तो ईश्वर पर ही आधारित उसकी एक शक्ति विशेष है। प्रलयावस्था में जब प्रकृति की कोई सत्ता नहीं होती, अपितु यह तो ईश्वर पर ही आधारित उसकी एक विशेष शक्ति है। प्रलयावस्था में जब प्रकृति सूक्ष्म रूप से ईश्वर में विद्यमान रहती है, तब उसे अव्यक्त कहा जाता है। ईश्वर की इच्छा होते ही यह तीन तत्वों में विभाजित हो जाती है, तेज, जल और पृथ्वी। इनमें क्रमशः है सत्व, रज और तम, ये तीनों गुण पाए जाते हैं। मायानु रामानुज मायावाद को मानते हैं, किंतु उनका मत शंकर के मायावाद से भिन्न है। शंकर के मायावी मायावाद की तो वे कटु आलोचना करते हैं। उनके अनुसार इनका कोई आधार नहीं है। माया से रामानुज का तात्पर्य ईश्वर की सर्जन शक्ति से है। श्वेताश्वतर में ईश्वर को मायावी अर्थात मायन कहा गया है। इसका अर्थ यह है कि ईश्वर जिस शक्ति से सृष्टि का सर्जन करता है वह मायावी की शक्ति के समान विचित्र होती है। इस प्रकार उनके माया का अर्थ अद्भुत विषयों का सर्जन करने वाली शक्ति है। जगत या सृष्टि। रामानुज के अनुसार ईश्वर की शक्ति से विरचित जगत एक वास्तविक सत्ता है। यहाँ वे शंकर की भांति जगत को आभास मात्र नहीं स्वीकार करते। उनके अनुसार ईश्वर की ही जगत का उपादान तथा निमित्त दोनों ही कारण है। यह जगत ईश्वर की ही कृति है।
ईश्वर तथा जगत का संबंध वस्तुतः है कार्य कारण का संबंध है, दोनों में अविच्छिन्न संबंध है। रामानुज सत्कार्यवाद के समर्थक है, जिनके अनुसार कार्य अपनी उत्पत्ति के पूर्व कारण में विद्यमान रहता है। कार्य अपने कारण से पृथक नहीं हो सकता। यदि कार्य और कारण परस्पर संबंधित न हो तो कोई भी कार्य उत्पन्न नहीं हो सकता। यदि कारण सत्य है तो फिर उससे उत्पन्न नहीं हो सकता। यदि कारण सत्य है तो फिर उसे उत्पन्न कार्य भी सत्य होगा। रामानुज शंकर के विवर्तवाद को नहीं मानते, अपितु परिणामवाद का समर्थन करते हैं। इसके अनुसार यह यह कर्म ही है जो अपने को कार्य रूप में बदल देता है। कार्य तथा कारण वस्तुतः एक ही पदार्थ की दो भिन्न भिन्न अवस्थाओं के सूचक है। कारण भूत द्रव्य स्थावस्था अंतरापतिरेव की कार्य कार्यता। अतः जब जगत या सृष्टि का कारण ईश्वर सत्य है तो उसका कार्य जगत कैसे असत्य हो सकता है? अतः रामानुज का स्पष्ट मत है कि हम ईश्वर की रचना सृष्टि को मिथ्या नहीं मान सकते। इसकी सत्ता पारमार्थिक ही है, क्योंकि यह सगुण ब्रह्म से उत्पन्न हुआ है। परम ब्रह्म सविशेषम पदम विभूतिभूतम जगदपि पारमार्थिक मेवेति ज्ञायते। उपदेशों, उपनिषदों में जगत के मिथ्या तथा नानात्व के निषेध संबंधी जो विवरण मिलता है, उसके विषय में रामानुज का विचार है कि यहाँ विषयों की सत्ता को अस्वीकार नहीं किया गया है, अपितु उनकी स्वतंत्र स्थिति को अस्वीकार किया गया है। इसका अर्थ मात्र यही है कि ब्रह्म अथवा ईश्वर से पृथक किसी भी पदार्थ की सत्ता नहीं है तथा उसी के ऊपर आश्रित है। जिस प्रकार स्वर्ण से बने हुए आभूषण स्वर्ण पर तथा मिट्टी से बने हुए बर्तन मिट्टी पर आश्रित होते हैं, उसी प्रकार इस भौतिक जगत की सभी वस्तुएँ ब्रह्म पर आश्रित हैं। ब्रह्म सर्वव्यापी है तथा घट घट में उसी की सत्ता व्याप्त है। इस प्रकार रामानुज का स्पष्ट मत है कि जगत उतना ही सत्य है जितना कि उसका कारण ब्रह्म या ईश्वर। अब देखिए अगला सिद्धांत आता है मायावाद की आलोचना। रामानुज शंकर के मायावाद को स्वीकार नहीं करते। वे जगत को मिथ्या तथा या अध्यासमात्र न मानकर यथार्थ समझते हैं। उनके अनुसार माया का अर्थ ईश्वर की अद्भुत रचना, शक्ति तथा अविद्या का अर्थ जीव का अज्ञान है, जिससे वह भ्रमवश अपने को शरीर, इंद्रिय, मन आदि समझ बैठता है। वे शंकर के माया के सिद्धांत के विरुद्ध सात महत्वपूर्ण आरोप अर्थात अनुपपत्ति लगाते हुए उसकी आलोचना करते हैं। ये इस प्रकार से हैं। आश्रयानुपपत्ति।
तिरोधानानुपत्ति, स्वरूपानुपत्ति, अनिर्वचनीयानुपपत्ति, प्रमाणानुपपत्ति, निवर्तकानुपत्ति, निवृत्त्यनुपपत्ति। ठीक है? बंधन तथा मोक्ष। अन्य भारतीय दार्शनिकों की भांति रामानुज भी बंधन तथा मोक्ष की समस्या समस्या पर विचार करते हैं और मोक्ष को जीवन का चरम लक्ष्य मानते हैं। उनके अनुसार कर्मों के कारण ही आत्मा बंधनग्रस्त होती है। कर्मों का फल भोगने के लिए ही जीवात्मा प्राकृत शरीर से संबंध हो जाती है। वह अज्ञातवश अपने को शरीर, इंद्रिय, मन आदि समझ बैठता है तथा कर्ता और भोक्ता मानने लगता है। आत्मा अणुरूप है तथा शरीर के प्रत्येक भाग को यह उसी प्रकार चैतन्य बना देता है, जिस प्रकार से दीपक कमरे को प्रकाश युक्त कर देता है। आत्मा में कर्ता तथा भोक्ता का भाव अज्ञान जनित अहम के कारण पैदा होता है। यही अहंकार अविद्या है। रामानुज के अनुसार यदि कर्म फल का नाश हो जाए तो आत्मा शरीर बद्ध नहीं होगी। अतः कर्मों तथा उनके फलों का पूर्ण विनाशी मोक्ष है। संसार को सत्य मानते हुए भी रामानुज ये मानते हैं कि वह भवसागर को पार कर अमरत्व की प्राप्ति करे। रामानुज के अनुसार मोक्ष के लिए यह आवश्यक है कि आत्मा कर्मों के बंधन तथा उनके फलों से छुटकारा प्राप्त करके उस अपने को शुद्ध करे। यह कर्म तथा ज्ञान के मैत्रीपूर्ण समन्वय अर्थात ज्ञान कर्म समुच्चय से ही संभव है। कर्म से रामानुज का तात्पर्य वेद विहित कर्म कांडों अर्थात वर्णाश्रम धर्म से है। रामानुज पूर्व तथा उत्तर मीमांसा में कोई भेद नहीं मानते हैं। वेदांत के अध्ययन के लिए पूर्व मीमांसा का अध्ययन आवश्यक होता है। वेद मनुष्यों के लिए जिन कर्मकांडों का विधान करते हैं, उनका भली भांति आचरण करना चाहिए, तभी कर्म बंधन से मुक्ति संभव हो सकती है। किंतु कर्मों का अनुष्ठान निष्काम भाव से केवल ईश्वर को प्रसन्न करने के लिए ही किया जाना चाहिए। इस प्रकार निष्ठापूर्वक कर्म करता हुआ जीवात्मा यह अनुभव कर लेता है कि केवल इन्हीं से मोक्ष की प्राप्ति नहीं हो सकती। अतः वह अपना चित्त वेदांत के अध्ययन में लगाता है। वेदांत उसे ईश्वर, आत्मा तथा प्रकृति के स्वरूप से अवगत करा देता है। उसे यह ज्ञात हो जाता है कि ईश्वर जीव तथा प्रकृति से विशिष्ट है और वही विशिष्ट है और वही इनका नियामक है। जीव तथा प्रकृति मिलकर ईश्वर के शरीर का निर्माण करते हैं, किंतु वे ज्ञान का तादात्म्य भक्ति से स्थापित करते हैं। कर्म तथा ज्ञान द्वारा ही भक्ति का उदय होता है। ज्ञान तथा कर्म एक दूसरे के पूरक हैं। मोक्ष के लिए ईश्वर की कृपा आवश्यक मानी गई है और यह कृपा केवल भक्ति के माध्यम से ही मिल सकती है। ईश्वर जो इस सृष्टि का कर्ता, पालक एवं संहर्ता है, उसकी उपासना का एकमात्र अधिष्ठान है। ईश्वर की भक्ति उसमें पूर्ण समर्पण तथा उसका निरंतर स्मरण है। जब मन भगवान में लग जाता है तथा उसके तेज से प्रकाश युक्त हो जाता है, तब दूसरी सांसारिक वस्तुओं के प्रति आकर्षित नहीं होता तथा ईश्वर को ही वह अपना परम प्रिय आधार मानकर उसी में तदचित हो जाता है। मन या चित्त की इसी अवस्था को रामानुज भक्ति की संज्ञा प्रदान करते हैं। यह भक्ति एक विशेष प्रकार का ज्ञान है, जो सामान्य ज्ञान से भिन्न है। वस्तुतः सामान्य ज्ञान की चरम परिणति ही भक्ति है। ईश्वर के स्वभाव का प्रेम पूर्वक ध्यान करना ही भक्ति है। भक्ति के लिए दो बातें आवश्यक है, मन को पूर्ण रूपेण ईश्वर में केंद्रित करना तथा भगवान के स्वरूप का ज्ञान। इन दोनों से युक्त व्यक्ति ही ईश्वर का सच्चा भक्त एवं प्रिय पात्र होता है। सच्ची भक्ति का उदय ईश्वर की कृपा से ही हो सकता है। रामानुज कर्म योग, ज्ञान योग तथा भक्ति योग में समन्वय स्थापित करते हैं तथा भक्ति को परम भक्ति, परम साध्य एवं कर्म और ज्ञान को उसकी प्राप्ति में साधन के रूप में मान्यता प्रदान करते हैं। उनके मत में भक्ति तीन प्रकार की होती है, साधन भक्ति, पराभक्ति तथा परमा भी तथा परमा भक्ति। प्रथम में व्यक्ति सांसारिक विषय भोगों से उबकर अपना ध्यान ईश्वर में लगाता है। इसके रूप पूजा पाठ, पाद सेवा, यम नियम आदि आचार हैं जो व्यक्ति के मन को निर्मल बनाते हैं। इसमें भगवान प्राप्ति का लक्ष्य सामने होता है तथा जो कुछ भी किया जाता है वह उसी की आराधना के लिए होता है। दूसरी अवस्था में व्यक्ति भगवान का दर्शन प्राप्त कर लेता है। ईश्वर की पूर्णता में उसका विश्वास दृढ़ हो जाता है तथा वह अपने को उसी का अंश समझकर उसका प्रत्यक्ष अपने अंतरात्मा के रूप में करता है। अंतिम अवस्था में भक्त भगवान के साथ अपने को एकाकार समझकर पूर्ण रूपेण उसमें निमग्न हो जाता है। रामानुज का मत है कि ईश्वर की कृपा प्राप्त करना ही मोक्ष का सर्वोत्तम साधन है और यह सभी लोगों के लिए सदा सुलभ है। इसके लिए साधक को ईश्वर में अपने को पूर्ण समर्पित करना होता है। इस पूर्ण समर्पण को प्रपत्ति अथवा शरणागति कहा गया। ईश्वर की कृपा प्राप्त करने की यह आवश्यक शर्त है। शरणागत जीव को ईश्वर सहज ही अपनी कृपा दृष्टि प्रदान करता है और ऐसा भक्त उसका परम प्रिय पात्र बन जाता है। ईश्वर साधक की भक्ति तथा प्रपत्ति से प्रसन्न होकर उसकी सभी भव बाधाओं को दूर कर देता है तथा उसे अपनी शरण में ले लेता है। यही मोक्ष की अवस्था है। इस प्रकार जहाँ शंकर ज्ञान को मुक्ति सा साधन स्वीकार करते हैं, वहीं रामानुज भक्ति को वह स्थान देते हैं। रामानुज ये नहीं मानते कि मोक्ष की अवस्था में आत्मा का परमात्मा अर्थात ब्रह्मा में, ब्रह्म में विलय हो जाता है, अपितु वह ब्रह्म के सदस्य अर्थात ब्रह्म प्रकार हो जाता है। वह अपने वास्तविक स्वरूप का ज्ञान कर लेता है तथा अपने को परमात्मा का अंश समझ लेता है। आत्मा अणु है जबकि परमात्मा विभु है। ये दोनों कभी एक नहीं हो सकते। मुक्त आत्मा अज्ञान तथा दोषों से रहित होकर निर्मल हो जाता है तथा ईश्वर के पीछे सानिध्य में निवास करते हुए उसी के समान अनंत चैतन्य एवं आनंद का उपभोग करता है। यह अपने को ईश्वर का शरीर समझ लेता है, किंतु यहाँ भी उसके वैशिष्ट्य का विनाश नहीं होता। बंधन का कारण आत्मा का स्वतंत्र व्यक्तित्व नहीं, अपितु अहंकार होता है और मुक्तावस्था में इसी का विनाश हो जाता है। आत्मा ईश्वर का शरीर तथा वह इस शरीर की आत्मा है। आत्मा के लिए सबसे बड़ा आनंद यही है कि वह ईश्वर की अनंत महिमा का निरंतर ध्यान करता रहे और यह तभी संभव है जबकि उसका वैशिष्ट्य सुरक्षित रहे। इस दृष्टि से रामानुज के मत में जीवन मुक्ति जैसी कोई अवस्था नहीं होती है। उनके अनुसार जब तक आत्मा का शरीर के साथ संबंध बना रहेगा, कर्म बने रहेंगे तथा कर्मों के रहते हुए वह अपने सहज शुद्धता को प्राप्त नहीं कर सकता है। अतः मोक्ष तभी संभव है जबकि आत्मा का शरीर से संबंध विच्छेद हो जाए। तभी सभी प्रकार के बंधनों से मुक्त होकर आत्मा ईश्वर के लोक में रहते हुए असीम आनंद की अनुभूति करता है। यही जीवन का चरम लक्ष्य है। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने रामानुज के सिद्धांतों के बारे में जानकारी प्राप्त की। कई बार बड़ा क्वेश्चन पूछ लेते हैं, इसलिए हमने ये वीडियो बनाया है। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा और इसी प्रकार से बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।